हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे dostkimadad। किसी तालाब में एक कछुआ रहता था। कोई तालाब है, वहाँ पर कौन रहता था? कछुआ। कछुआ मतलब क्या होता है? टर्टल। तालाब के पास मांद में रहने वाली एक लोमड़ी से उसकी दोस्ती हो गई। मांद मतलब डेन, जहाँ पे जानवर रहते हैं, जैसे लोमड़ी रहती है, शेर रहते हैं, सब अपने अपने डेन में रहते हैं, उसको हम लोग हिंदी में मांद कहते हैं। एक दिन वे तालाब के किनारे गपशप कर रहे थे। कौन गपशप कर रहे थे? कौन बातें कर रहे थे? गपशप मतलब होता है बातें करना। तो कछुआ और लोमड़ी आपस में बातें कर रहे थे कि वहीं पर क्या हुआ, वहाँ पर एक तेंदुआ आ गया। तेंदुआ मतलब होता है लियोपर्ड। ओके, दोनों अपने अपने घर की ओर जान बचाकर भागे। तो कछुआ और लोमड़ी दोनों अपने अपने घर गए। घर जा गए क्योंकि उनको अपने जान की डर थी, क्योंकि वहाँ पे कौन आ गया था? तेंदुआ आ गया था। तो दोनों अपने अपने जान बचाने के लिए अपने अपने घर की तरफ दौड़े। लोमड़ी तो सरपट दौड़कर अपनी मांद में पहुँच गई। तो लोमड़ी तो बहुत तेज दौड़ती है, तो वो तेजी से दौड़कर, सरपट मतलब होता है तेजी से दौड़कर, तेजी से दौड़कर वो कहाँ पहुँच गई? अपने मांद में पहुँच गई। लेकिन कछुआ तो धीरे धीरे चलता है, तो कछुआ अपनी धीमी चाल के कारण तालाब तक नहीं पहुँच पाया। तो वो क्या हुआ, अपनी बहुत स्लो होता है टर्टल, तो, तो वो अपने, अ, इतने स्लो होने के कारण से वो तालाब में नहीं पहुँच पाया। तेंदुआ एक छलांग में उस तक पहुँच गया। तो लियोपार्ड था वो एक ही छलांग में, एक ही कूद में किसके पास पहुँच गया? ये टर्टल के पास पहुँच गया। ओके, कछुए को कहीं छुपने का भी मौका नहीं मिला, वो कहीं भी हाइड नहीं हो पा रहा था। क्यों? क्योंकि उसको मौका नहीं मिला क्योंकि वो इतना स्लो था। तेंदुए ने कछुए को मुँह में पकड़ा और उसे खाने के लिए एक पेड़ के नीचे चला गया। तो क्या हुआ, लियोपार्ड ने क्या किया कि कछुए को अपने मुँह में पकड़ लिया और उसको खाने के लिए कहाँ चला गया? एक पेड़ के नीचे, एक ट्री के नीचे वो चला गया। ओके, लेकिन दांतों और नाखूनों का पूरा जोर लगाने पर भी कछुए के सख्त खोल पर खरोच तक नहीं आई। दांतों मतलब टिथ, नाखून मतलब नेल्स। तो अपने दांत और नेल्स का पूरा ताकत लगाने पर भी जो कछुए के जो सख्त खोल, तो कछुआ का सख्त खोल से मतलब क्या है? मतलब टर्टल का जो शेल होता है ना, वो बहुत स्ट्रांग होता है। ओके, तो उस तक वो तेंदुआ था, उस तक उसकी नाखून या दांत नहीं पहुँच पा रही थी। तो इस समय कौन आई? उस समय दोस्त बाहर आई। किसकी मदद करने? कछुए की मदद करने के लिए उसकी दोस्त बाहर आई, यानी लोमड़ी बाहर आई। लोमड़ी अपनी मांद से यह देख रही थी। उसने कछुए को बचाने की तरकीब सोची। उसने सोची कि मेरा दोस्त तो बहुत मुसीबत में फंस गया है, चलो मैं इसकी मदद करती हूँ। उसने मांद से झाँक कर बाहर देखा और भोलेपन के साथ बोली, बहुत ही स्वीटली, बहुत ही स्वीटली उसने तेंदुए से कहा। क्या कहा? तेंदुए जी, कछुए के खोल को तोड़ने का मैं आसान तरीका बताती हूँ।
मैं आपको एक सॉल्यूशन बताती हूँ, ऐसा कहा तेंदुए को। किसने? लोमड़ी ने कहा। किस, किसको किसके लिए? कछुए को के खोल को तोड़ने के लिए। कछुए के शैल उससे नहीं खुल रहा था ना तेंदुआ से, तो उसको खोल के तोड़ने के लिए मैं आपको आसान तरीका बताती हूँ, ऐसा लोमड़ी ने कहा, ठीक है। इसे पानी में फेंक दो। क्या कहा? इसे पानी में फेंक दो। अब पानी तो कछुआ का घर ही होता है और बोल रहे हैं कि उसे पानी में फेंक दो। थोड़ी देर में पानी से इसका खोल नरम हो जाएगा, मतलब इसका खोल नरम हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, ऐसा वो कह रही है तेंदुए को, ठीक है, लोमड़ी। चाहे तो आजमा कर देख लो, आजमा कर देख लो, यानी आप ट्राई करके देख लो, अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है तो तो ट्राई करके देख लो। तो तेंदुए ने क्या कहा इसमें? ठीक है, अभी देख लेता हूँ, इसे पानी में फेंक कर मैं अभी देख लेता हूँ। तो ये कहकर उसने कछुए को पानी में फेंक दिया। कछुए का तो घर ही था पानी, तो बस फिर क्या था, गया कछुआ पानी में। तो वो टर्टल किस तरीका से पानी में पहुंचकर उसकी जान बच गई एक दोस्त की मदद से, ठीक है। तो मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है? दोस्त की मदद हमें हमेशा करनी चाहिए, ठीक है, ओके।